हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज हम फिर आपके लिए लाए हैं अगली कड़ी में षडाष्टक दोष को अन्य राशियों में समझाएंगे। जैसा कि मैं पूर्व के वीडियो में आपको बता चुका हूं कि मेष राशि वालों का विवाह वृश्चिक राशि से हो और वृषभ राशि वालों का विवाह तुला राशि से हो तो षडाष्टक भकूट दोष नहीं लगेगा। अब इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए दो जोड़े और बताऊंगा आज इस वीडियो में। यदि इन दो जोड़ों का आपस में विवाह हो तो इसमें षडाष्टक वाला भकूट दोष नहीं लगेगा। भकूट दोष लिखा हुआ होता है, जब आप कंप्यूटर में देखते हैं तो वहाँ केवल और केवल भकुट ही लिखा हुआ होता है, वहाँ यह नहीं लिखा हुआ होता है कि भकुट कौन सा है, जबकि वास्तव में भकुट तीन प्रकार के होते हैं। नवम पंचम भकुट, दीर्घद्वादश भकुट और षडाष्टक भकुट। नवम पंचम में सीधा अर्थ है नव, नवी और पांचवी राशि, वर वधु आपस में एक दूसरे से नवा और पांचवा पड़े, राशियां एक दूसरे से नवी और पांचवी पड़े तो नवम पंचम भकुट देखा जाता है। एक दूसरे की राशियां एक दूसरे से दूसरी और बारहवीं पड़े तो दीर्घद्वादश भकुट देखा जाता है। लेकिन अभी बात हो रही है षडाष्टक भकुट की। मैंने आपको बताया कि मृत्यु षडाष्टक भी होता है, अशुभ राशियों का मिलान करते हैं तो स्वास्थ्य को हानि होती है, षडाष्टक स्वास्थ्य के लिए देखा जाता है। और मित्र षडाष्टक भी होता है, तो मित्र षडाष्टक में विवाह हो सकता है। तो आज दो जोड़े आपको बताऊंगा। षड अष्ट, षड का अर्थ छह और अष्ट का अर्थ आठ। आपकी राशि से, चाहे आप लड़के हो लड़की हो, आपकी राशि से लड़के की राशि या लड़की की राशि आठवीं पड़े छठी पड़े तो षडाष्टक दोष वास्तव में है कि नहीं है देखा जाता है। जब आप कंप्यूटर पे मिलान देखते हैं तो आपके सामने एक सारणी आती है इस प्रकार की, वहाँ पर भकुट के आगे जीरो लिखा हुआ होता है। सामान्य तौर पर लोग अपने घर पर ही देख लेते हैं, आजकल सुविधाएं बहुत हो गई है, लेकिन वहाँ पर लोग गलती यह करते हैं कि भकुट के आगे जीरो लिखा है तो यह मानकर चलते हैं कि भकूट दोष हो गया, क्योंकि कंप्यूटर ने जीरो बता दिया। और यहीं पर अच्छे अच्छे मिलान आपके हाथ से छूट जाते हैं, क्योंकि बिना ज्योतिषी की सलाह के भकुट षडाष्टक नहीं देखा जाता है। यदि आपको ज्योतिष का पूरा ज्ञान है तभी आप षडाष्टक देखें, सात के आगे जीरो लिख दिया, आपने मान लिया अशुभ। लेकिन अब मैं आपको काम की बात बताता हूँ। यदि आप कंप्यूटर पर या किसी मोबाइल एप्लीकेशन से, क्योंकि मोबाइल एप्लीकेशन बहुत सी बार गलत भी आते हैं, बहुत से एप्लीकेशन मैंने ऐसे देखे हैं कि उनमें त्रुटियां हैं, कहीं नक्षत्र होना क्या चाहिए, जन्म नक्षत्र क्या बता रहे हैं, गुण मिलान में भी फ्लक्चुएशन आता है। तो यदि आप कंप्यूटर सॉफ्टवेयर कोई अच्छा हो उससे गुण देखते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। लेकिन आपको भकुट के ऊपर यह देखना होगा, भकुट तो जीरो लिखा है, कोई बात नहीं, आपने मान लिया उसको अशुभ, लेकिन ऐसे अशुभ नहीं मानते हैं। आपको ऊपर इस चार्ट को ध्यान से देखें, ऊपर ग्रह मैत्री लिखा हुआ है। ग्रह मैत्री के पांच गुण होते हैं। आप जो मिलान देख रहे हैं उसको भी ध्यान से देखें, ग्रह मैत्री के आगे कितने गुण मिल रहे हैं, जीरो है, एक है, दो है, कितना लिखा हुआ है। यदि चार लिखा हुआ है, पाँच लिखा हुआ है, ऐसी स्थिति है तो ग्रह मैत्री हो जाती है। अधिकतम पाँच गुण ग्रह मैत्री के और न्यूनतम तो जीरो भी होते हैं, लेकिन चार गुण ले सकते हैं। चार या पाँच गुण लिखे हुए हैं ग्रह मैत्री के आगे, तो भकुट वाला जो षडाष्टक है वह दोष समाप्त हो जाएगा। आपको जो गुण नीचे प्राप्त हो रहे हैं, ध्यान से देखें, छत्तीस में से कोई न कोई गुण आपको प्राप्त हुए होंगे, चाहे वे अठारह से कम ही क्यों ना हो, उसमें सात गुण भकुट के और जोड़ दें आप, तो आपकी वास्तविक गुण मिलान की सारणी स्पष्ट हो जाएगी। गुण मिलान ऐसे नहीं कि आपने पंचांग में देख लिया, जो गुण लिखे हुए हैं वही वास्तविक गुण होते हैं, या आपने कंप्यूटर में जो गुण देख लिए वही वास्तविक गुण होते हैं, क्योंकि भकुट के गुण तो जोड़ भी सकते हैं आप। ऐसे कई पंचांग भी छपते हैं भारत में जिन्होंने भकूट के दोष जोड़ रखे हैं। भकूट दोष नहीं हो रहा है षडाष्टक तो जोड़ रखा है, तो उसके गुण जुड़ जाएंगे और मिलान शुभ हो जाएगा। तो कल मैंने आपको बताया कि मेष राशि, यहाँ पर अब आप दूसरा चार्ट देखें, राशियों का चार्ट, मेष से वृश्चिक आठवीं पड़ती है और वृश्चिक से मेष छठी पड़ती है। तो कल के वीडियो में मैंने बताया था कि मेष वृश्चिक में षडाष्टक दोष नहीं लगेगा। छठी और आठवीं पढ़ने के बाद भी जब आप कंप्यूटर पे देखेंगे तो वहाँ पर जीरो लिखा हुआ होगा, लेकिन मेष वृश्चिक में कभी भी षडाष्टक भकूट नहीं लगेगा, क्योंकि दोनों के राशियों के स्वामी मंगल हैं। आप ध्यान से देखें, दोनों के आगे स्वामी भी लिखे हैं मैंने। इसी प्रकार वृषभ और तुला के स्वामी, दोनों की राशियों के स्वामी शुक्र होते हैं। शुक्र देवता दोनों राशियों के स्वामी हैं, इसलिए वृषभ और तुला, वृषभ से तुला गिनेंगे तो छठी पड़ेगी, तुला से वृषभ तक गिनेंगे तो आठवीं पड़ेगी। इनमें षडाष्टक दोष नहीं लगेगा। लेकिन आज का विषय नया है, आज दो राशियों के जोड़े और बता रहा हूं, ध्यान से नोट कर लें। और यदि ऐसी स्थिति हो तो आप मिलान कर सकते हैं, विवाह कर सकते हैं, और जो गुण आवे न्यूनतम उसमें सात गुण और जोड़ सकते हैं, कम से कम छः तो जोड़ ही सकते हैं।
तो अब मिथुन और कर्क के बारे में बताऊंगा। मिथुन राशि से आठवीं राशि पड़ती है, कौन सी गिने? इसी चार्ट से गिने तीन से, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। मकर राशि मिथुन से आठवीं पड़ती है और मकर से मिथुन तक गिने तो छठी पड़ती है। अब मिथुन राशि के आगे स्वामी कौन लिखा है? बुध। और मकर राशि के स्वामी स्वामी कौन है? शनि। तो बुध और शनि दोनों मित्र हैं। जब आप कंप्यूटर से भी मिलान देखेंगे तो पांच में से चार गुण आगे लिखे हुए होंगे। तो मिथुन और मकर राशि का आपस में विवाह हो सकता है, इसमें षडाष्टक भकूट दोष नहीं लगेगा। दूसरी स्थिति, कर्क और धनु को देखें आप। कर्क सिंह कन्या, तुला वृश्चिक धनु। कर्क से धनु छठी पड़ती है, षडाष्टक छठी और आठवीं, यही स्थिति देखनी है षडाष्टक भकूट में। कर्क से धनु छठी पड़ती है और धनु से कर्क, धनु मकर कुंभ मीन मेष वृषभ मिथुन कर्क, आठवीं पड़ती है। आठ बार गिनना पड़ेगा तब जाके कर्क राशि आएगी। तो कर्क और धनु राशि स्वामी कौन है कर्क राशि का? चंद्रमा। धनु राशि का स्वामी कौन है? गुरु। गुरु और चंद्रमा कुंडली में भी साथ बैठ जाते हैं तो गज केसरी योग बना देते हैं, बहुत अच्छा योग होता है। तो फिर इन दोनों का मिलान अशुभ कैसे हुआ? और जब आप ग्रह मैत्री देखेंगे, जब आप कंप्यूटर से मिलान देखेंगे तो वहाँ पाँच में से चार गुण कम से कम लिखे हुए होंगे। ऐसी स्थिति में कर्क और धनु का विवाह हो सकता है। इन दोनों राशियों में भकूट, विशेषकर षडाष्टक वाला भकूट दोष नहीं लगेगा। तब आपको समझ में आया कि मिथुन और मकर राशि का विवाह हो सकता है आपस में, और कर्क और धनु राशि का आपस में विवाह हो सकता है। अब कल जैसा कि मैंने बताया कि लड़के की यदि वृश्चिक हो, लड़की की मेष हो तो ज़्यादा अच्छा। इसी प्रकार मैंने यह भी कहा था कि यदि लड़की की वृश्चिक हो और लड़के की मेष हो तब भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तुला में भी बताया था, तुला राशि यदि लड़की की हो, वृषभ लड़के की हो तो ज़्यादा अच्छा, लेकिन लड़की की वृषभ है, लड़के की तुला है तब भी कोई समस्या वाली बात नहीं। इसी प्रकार आज के विषय में भी मिथुन और मकर की बात करें तो मकर राशि लड़के की हो तो ज़्यादा उत्तम, मिथुन लड़की की हो तो ज़्यादा उत्तम। और यदि लड़की की मकर हो जाती है और लड़के की मिथुन है तब भी कोई समस्या वाली बात नहीं रहेगी। इसी प्रकार कर्क और धनु में देखें तो कर्क राशि यदि लड़के की हो, धनु लड़की की हो तो ज़्यादा उत्तम, फर्स्ट प्रायोरिटी तो यही रखते हैं। और धनु राशि लड़के की हो, कर्क लड़की की हो तब भी कोई समस्या वाली बात नहीं है। तो चार जोड़े आप समझ लें, मेष वृश्चिक आपस में शादी कर सकते हैं, वृषभ तुला आपस में शादी कर सकते हैं, मिथुन और मकर आपस में विवाह शादी कर सकते हैं, और कर्क और धनु भी आपस में विवाह शादी कर सकते हैं। कोई समस्या वाली बात नहीं। इन राशियों के जोड़ों में षडाष्टक दोष नहीं लगेगा। टुकड़ों में समझाने का अर्थ यह है कि पूरे वीडियो में अगर सभी राशियों के बारे में बता दूं तो बहुत सी बार प्रश्न भी आते हैं, लोगों को समझ में नहीं आता है।
इसलिए टुकड़े टुकड़े में वीडियो यदि आपको समझाएंगे तो आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा। तो किसी भी राशि से, उस राशि से छठी राशि या आठवीं राशि षडाष्टक भकूट में देखी जाती है, लेकिन वहां पर ग्रह मैत्री देखनी अति आवश्यक है। ग्रह मैत्री यदि चार से कम है तभी विचार करना पड़ता है कि यह अशुभ स्थिति है। यदि चार या पांच गुण मिल रहे हैं ग्रह मैत्री में तो षडाष्टक दोष नहीं लगता है। और बहुत सी बार पंडित मेष और वृश्चिक राशि का आपस में विवाह करवाते ही नहीं है, कहते हैं साहब आठवीं पड़ती है, छठी पड़ती है, इसलिए इनका विवाह अशुभ रहेगा। लेकिन ऐसा हमारे शास्त्रों में कहीं पर भी नहीं लिखा है। उन्होंने स्पष्ट लिखा है जहां राशि मैत्री हो या राशियों के स्वामी एक ही हो वहां भकूट दोष समाप्त हो जाता है। वृषभ और तुला राशि का मिलान करते ही नहीं है बहुत से पंडित लोग, जबकि वृषभ और तुला राशि का स्वामी तो एक ही है, षडाष्टक दोष कैसे लगेगा। इसी प्रकार से कर्क और धनु में भी षडाष्टक बता देते हैं, जबकि कर्क और धनु राशि वाले आपस में विवाह करें तो कोई समस्या वाली बात नहीं। कई ग्रंथों में, कई पुस्तकों में, वैदिक पुस्तकों में, पुरानी प्राचीन पुस्तकों में स्पष्ट रूप से लिखा है कि मेष वाला वृश्चिक से विवाह कर सकता है, वृषभ वाला तुला से विवाह कर सकता है, कर्क वाला धनु से विवाह कर सकता है, मिथुन वाला मकर से विवाह कर सकता है। किसी प्रकार का दोष नहीं लगेगा, निश्चिंत होकर आप विवाह कर सकते हैं, बिल्कुल अच्छी तरह से कर सकते हैं, कोई समस्या वाली बात नहीं। बस आपको यह देखना है कि यदि आप घर पर ही कंप्यूटर देख रहे हैं तो आपको वहां पर ग्रह मैत्री अवश्य देखनी होगी। अधिक जानकारी के लिए आप मुझसे संपर्क करेंगे तब भी मैं आपको अवश्य बताऊंगा। और आपको इन चार जोड़ों के बारे में कोई भी समस्या है तो आप पूछ सकते हैं। वैसे इस वीडियो का उद्देश्य यही है कि मेष, वृश्चिक, वृषभ, तुला, मिथुन, मकर और कर्क, धनु, ये चार जोड़े आपस में शुभ होते हैं, इनका विवाह हो सकता है। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।